कह रहा Whyarethecoilsofelectricironandelectrictoasters are made of of alloy rather than a pure metal. Okay, so बच्चों यहाँ पे ध्यान रखना है, the coil of heating elements of electric iron and electric toasters are made of, electric toaster आप यूज़ करते हो अपने घर में, ठीक, इलेक्ट्रिक आयरन यूज़ करते हो, उसके जो coils होते हैं वो नाइक्रोम के बने होते हैं रादर देन pure metal के, ठीक, क्यों? क्योंकि जो एलॉयज होते हैं उसका हाई रेजिस्टेंस होता है, हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है, ठीक है। अगर आप pure metal ले लोगे यहाँ पे, ठीक है ना, अगर आप pure metal ले लोगे तो प्रॉब्लम है। मान लो कॉइल आपने आ, किसकी बना दी आपने, ओनली कॉपर की बना दी, ठीक है ना, या ओनली आयरन की बना दी, तो उसका मेल्टिंग पॉइंट लो होता है। ओनली कॉपर की बना दी आपने, सी यू का मतलब कॉपर, pure metal ले लिया आपने, तो उसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होगा, इसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होगा, लो होगा, तो ये मेल्ट कर जाएगा, ठीक है ना, ये मेल्ट कर जाएगा। ऊपर से ये बहुत अच्छी तरीके से हीट भी नहीं होता है, ऑब्वियसली ये बहुत अच्छी तरीके से हीट भी नहीं होगा। कोई pure metal ले लोगे, बहुत अच्छी, बहुत अच्छा रेजिस्टेंस ही नहीं होता उसका, तो हीटिंग इफेक्ट कहाँ से देगा वो आपको। इसलिए हम दो या दो से ज़्यादा मेटल्स को आपस में होमोजीनियसली मिक्स करके एलॉय बना लेंगे। जैसे कि नाइक्रोम का एलॉय क्या था आपका, निकल, क्रोमियम, मैग्नीज और आयरन को हमने मिक्स करके बनाया था। निकल, क्रोमियम, मैग्नीज और आयरन को हमने मिक्स करके नाइक्रोम बनाया था, ठीक है। इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई होता है और इसका रेजिस्टेंस भी बहुत हाई होता है, ठीक है ना। तो यही चीज़ है। तो I think आपको मेरी बात समझ में आई होगी। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर, इसको आप लोग बच्चों नोट कर लीजिए।